Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं types of shaft के बारे में। हम जानेंगे कि आखिर Shaft क्या होता है, Types उसके क्या-क्या होते हैं, मेन types of shaft जो हैं उनके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ में हम ये भी जानेंगे कि कौन-कौन से मटेरियल हैं जिनका इस्तेमाल किया जाता है Shaft बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। 830 से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए-नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो सबसे पहले हम बात करते हैं What is shaft, यानी कि Shaft क्या होता है। तो देखिए, Shaft बेसिकली एक रोटेटिंग कंपोनेंट है किसी भी मशीन का, जो कि सर्कुलर क्रॉस सेक्शन का होता है, है ना, और जिसका इस्तेमाल किया जाता है पावर को एक पार्ट से, मशीन के एक पार्ट से दूसरे पार्ट में ट्रांसफ़र करने के लिए या फिर पास करने के लिए। पावर का ट्रांसमिशन करने के लिए जो Shaft का एक एंड है उसे कनेक्ट किया जाता है पावर सोर्स के साथ, जबकि दूसरा एंड जो है वो कनेक्ट रहता है उस मशीन कंपोनेंट्स के साथ जिसमें पावर ट्रांसमिट करना है। Shaft जो है वो सॉलिड भी हो सकते हैं और हॉलो भी हो सकते हैं एज पर रिक्वायरमेंट, यानी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। Hollow shaft जो है वो, Hollow shaft की खासियत क्या होती है, उनकी वेट जो है वो कम होती है, लेकिन पावर ट्रांसमिशन कैपेसिटी अच्छी होती है एज पर वेट। अब बात कर लेते हैं हम types of shaft के बारे में। तो जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया, on the basis of construction shaft दो Types के होते हैं मेनली, एक हो गया solid shaft और दूसरा हो गया Hollow shaft. Solid shaft जो है वो पूरी तरह से सॉलिड होता है, जबकि Hollow shaft बीच से हॉलो होता है, यानी कि वो एक पाइप की तरह होता है। और ये हैं चार main types of shaft: transmission shaft, axle shaft, spindle shaft और Machine shaft. अब इन चारों को एक एक करके समझते हैं। तो सबसे पहला है Transmission shaft. Transmission shaft जो होता है वो स्टेप्ड Shaft होता है, इसमें स्टेप कटे होते हैं और जिसका इस्तेमाल किया जाता है मशीन के किसी एक पार्ट से पावर को ट्रांसमिट करने के, करने के लिए किसी दूसरे पार्ट में। Shaft का जो स्टेप्ड पोर्शन होता है उसमें गियर, हब या फिर पुल्ली को फिक्स किया जाता है, माउंट किया जा सकता, किया जाता है ताकि किसी एक पार्ट से दूसरे पार्ट में मोशन या पावर को ट्रांसमिट किया जा सके मशीन में।
इसके एग्जाम्पल हैं overhead shafts, line shafts, counter shafts and all factory shafts. यानी फैक्ट्री में जितने भी Shafts यूज़ होते हैं मोस्टली वो सब Transmission Shafts ही होते हैं। तो ये है आपका ओवरहेड Shaft, जो आपके सिलेंडर के हेड के ऊपर में जो Shaft यूज़ होता है, जिसमें कैम फॉलोवर लगा होता है, जो कि सिलेंडर के इनटेक और आउटटेक वॉल को, इनलेट आउटलेट वॉल को ऑपरेट करता है, उसे कहा जाता है ओवरहेड Shaft और ओवरहेड कैम Shaft भी कहा जाता है। तो ये उसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है आपका Line shaft. Line shaft यानी कि ऐसे Shaft होते हैं जिस एक Shaft के थ्रू दो या दो से अधिक मशीन कंपोनेंट्स को या फिर मशीन्स को पावर दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं एक सिंगल Shaft है जिसमें चार पुल्ली लगे हुए हैं और उस पुल्ली में बेल्ट के थ्रू चार रोलर्स लगे हुए हैं। यानी कि एक सिंगल Shaft से चार अलग-अलग रोलर्स को पावर ट्रांसमिट किया जा रहा है। तो ये हो गया आपका Line shaft. तो नेक्स्ट है आपका Counter shaft. Counter shaft जो होता है वो सेकेंडरी Shaft होता है जिसे कि पावर मिलता है मेन Shaft से, लेकिन वो पावर सप्लाई करता है मशीन कंपोनेंट्स को। यानी कि वो मेन Shaft के बाद जो सेकेंडरी Shaft होता है उसे Counter shaft कहा जाता है। नेक्स्ट टाइप ऑफ Shaft है axle shaft. तो जो axle shaft होता है वो सपोर्ट करता है रोटेटिंग एलिमेंट को, जैसे कि व्हील को, है ना, और ये फिट होता है हाउसिंग में बेयरिंग के साथ में। तो जो एक्सल होता है वो एक नॉन रोटेटिंग एलिमेंट है, है ना, इसे मोस्टली यूज़ किया जाता है व्हीकल में। तो नेक्स्ट टाइप जो है वो है Spindle shaft. तो देखिए जो Spindle shaft होता है वो एक रोटेटिंग Shaft है जिसमें एक फिक्सचर होता है होल्ड करने के लिए, है ना। किसको होल्ड करता है? या तो वो टूल को होल्ड करेगा या फिर वर्क पीस को होल्ड करेगा। तो अब बात आती है कि उसका फिक्सचर कब वर्क पीस को होल्ड करेगा और कब टूल को होल्ड करेगा। तो टूल को होल्ड करेगा in the case of milling, grinding और ड्रिलिंग स्पिंडल, है ना, और वर्क पीस को होल्ड करेगा in the case of turning spindle. तो जो आपका Spindle shaft होता है वो सर्व करता है as a support, as a positioner and as a rotary drive for the tool और वर्क पीस, यानी कि टूल और वर्क पीस दोनों के लिए। तो चौथा और लास्ट टाइप जो है Shaft का वो है Machine shaft. तो Machine shaft क्या होता है, वो एक इंटीग्रल पार्ट होता है किसी भी मशीन का। जैसे कि नाम से ही क्लियर है, ये मशीन के अंदर यूज़ होने वाला Shaft है। अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो Crank shaft हो गया किसी कार के इंजन का, वो एक परफेक्ट एग्जाम्पल है Machine shaft का। अब बात करते हैं हम मटेरियल यूज्ड फॉर Shaft. तो जनरली माइल्ड स्टील का इस्तेमाल किया जाता है Shafts के लिए, लेकिन अगर हाई स्ट्रेंथ की ज़रूरत पड़ती है हमें तो एलॉय स्टील्स का यूज़ किया जाता है, जैसे कि निकल, क्रोमियम और वेनेडियम, इन सारे एलॉयज़ के स्टील जो है उनका यूज़ किया जाता है।
और इन्हें बनाया जाता है हॉट रोलिंग और cold drawing and grinding process के थ्रू। और जो मटेरियल है जिसे यूजुअली यूज़ किया जाता है रेगुलर Shafts के लिए वो है carbon steel grade fifty C twelve, fifty C four और forty five C eight and forty C eight. तो फ्रेंड्स ये वीडियो थी हमारी Types of Shafts के ऊपर। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।